हेलो दोस्तों, welcome back study with Bilal sir में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं STATIC GK AND GS, क्योंकि अभी जितने भी हमारी परीक्षाएं हुई हैं, चाहे वो एनटीपीसी हो चाहे दिल्ली पुलिस, उन सभी एग्ज़ाम में स्टैटिक जीके से और जीएस से बहुत ही ज़्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं दोस्तों। और इसीलिए हमने अपने इस चैनल में स्टैटिक जीके के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों को ऐड किया है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले जिन लोगों द्वारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया गया है वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आप सभी तक हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। नॉर्ड स्ट्रीम टू के संबंध में सही कथन चुने। यहाँ नॉर्ड स्ट्रीम टू के संबंध में सही कथन चुने। पहला, नॉर्ड स्ट्रीम टू बाल्टिक सागर के माध्यम से रूस से जर्मनी तक पाइपलाइन है। दूसरा, यह पाइपलाइन पहले से ही निर्मित है और जनवरी के अंत में इसको शुरू किया जाएगा। हमारे पास ऑप्शन दोस्तों, ऑप्शन केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी इनमें से कोई भी नहीं। इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वह है एक। तो नॉर्ड स्ट्रीम टू परियोजना के तहत बाल्टिक सागर के माध्यम से रूस से जर्मनी तक पाइपलाइन का निर्माण करना है। ये अभी भी निर्माणाधीन है और रूस और जर्मनी के बीच तनाव का भी कारण है, इसलिए अभी हाल में काफ़ी में काफ़ी चर्चा में रहा है दोस्तों नॉर्ड स्ट्रीम टू। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर दो, रूस के किस शहर से नॉर्ड स्ट्रीम टू को शुरू किया जा रहा है? ए यूएसटी लुगा, वाइबर्ग, ग्रेप्सवॉल्ड या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर दोस्तों ए। चलिए अगला प्रश्न, दुनिया का पहला बैड बैंक कौन सा है? ए मिलान बैंक, बी चीन का bank, C JP Morgan Chase and corporation limited and D इनमें से कोई नहीं। दोस्तों दुनिया का पहला बैड बैंक है मिलान बैंक, यानी option A is the right answer, Milan bank.
तो दोस्तों, ये मिलान बैंक संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित इस क्षेत्र में पहला बैंक था और इसे 1988 में पहले बैड बैंक के रूप में जाना जाता है। प्रश्न नंबर चार, बैड बैंक के संबंध में निम्नलिखित उत्तर दें। तो बैड बैंक के संबंध में कौन सा कथन सही दोस्तों? पहला, बैड बैंक में खुद को उधार देने और जमा लेने की सुविधा शामिल है। दूसरा, बैड बैंक में ऋण लेने की प्रक्रिया आमतौर पर ऋण के पुस्तक मूल्य से कम होती है। हमारे पास विकल्प है दोस्तों, केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। दूसरा सही आंसर है दोस्तों वह है आंसर बी, यानी केवल दो। यानी बैड बैंक में ऋण लेने की प्रक्रिया आमतौर पर ऋण के पुस्तक मूल्य से कम होती है। व्याख्या देखते हैं दोस्तों, तो बैड बैंक खुद को उधार देने और जमा लेने में शामिल नहीं होता है, लेकिन यह वाणिज्यिक बैंकों को अपनी बैलेंस शीट को साफ करने और ख़राब ऋणों को हल करने में मदद करता है। खराब ऋण लेने की प्रक्रिया आमतौर पर ऋण के पुस्तक मूल्य से कम होती है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, प्रश्न नंबर पाँच, भारतीय रेलवे वित्त निगम यानी इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन के संबंध में सही कथन चुने। पहला, यह भारतीय रेलवे की एक सहायक कंपनी है। दूसरा, इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छियासी में हुई थी। हमारे सामने विकल्प है, विकल्प ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वह है सी, यानी एक और दोनों। भारतीय रेलवे वित्त निगम भारतीय रेलवे की एक सहायक कंपनी है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छियासी में हुई थी। दोस्तों, ऐसे तरह के क्वेश्चन काफ़ी पूछे जा रहे एग्जाम में, जो करंट अफेयर के साथ मिलाकर पूछे जाते हैं। और इस मोस्ट इम्पॉर्टेंट जीएस और जीके का जो दोस्तों pdf है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर लेना। चलिए प्रश्न नंबर छः की बात करते हैं। गुरु गोविंद सिंह की जयंती 2021 में कब मनाई गई? ए 21 जनवरी, बी 16 जनवरी, सी 13 जनवरी या डी 20 जनवरी। इसका जो सही आंसर है दोस्तों वह है डी 20 जनवरी को गुरु गोविंद सिंह की जयंती मनाई गई।
अगर इसके बारे में थोड़ी जानकारी ले दोस्तों, तो यह पूरे भारत में उत्साह के साथ गुरु पर्व के रूप में मनाई जाती है और सिखों के सबसे शुभ त्योहारों में से एक है। इस वर्ष गुरु गोविंद सिंह जी की तीन सौ चौवनवीं जयंती मनाई गई। ध्यान दोस्तों, तीन सौ चौवनवीं जयंती। प्रश्न नंबर सात, औरंगजेब के हाथों किस सिख गुरु को शहादत का सामना करना पड़ा? यानी किस गुरु को शहादत मिली? A Guru Ramdev, B Guru Gobind Singh, C Guru Tegh Bahadur या डी गुरु नानक। जिसका जो सही आंसर है वह है गुरु तेग बहादुर, यानी C is the right answer. Guru Tegh Bahadur सिखों के नौवें गुरु थे जिन्हें मुगल सम्राट औरंगजेब के हाथों शहादत मिली। प्रश्न नंबर आठ, भारतीय नवाचार सूचकांक 2020 के संबंध में सही कथन का चयन करें। इसका उद्देश्य देश के नवाचार पर्यावरण के निरंतर मूल्यांकन के लिए एक व्यापक रूपरेखा तैयार करना है। बी, भारतीय नवाचार सूचकांक की तीसरी रिपोर्ट 20 जनवरी दो, 2021 को जारी की गई है। हमारे सामने विकल्प है दोस्तों, केवल एक सही है, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका जो सही आंसर वो है आंसर ए, यानी केवल एक। तो दोस्तों नीति आयोग ने, नीति आयोग मतलब इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस ने के साथ 20 जनवरी 2021 को भारतीय नवाचार सूचकांक 2020 का दूसरा संस्करण जारी किया है। वैश्विक आतंकवाद के संबंध में सही कथन चुने। United Nation Office of Counter Terrorism UNOCT ने 19 जनवरी 2020 को लॉन्च किया गया था। दूसरा, यह कार्यक्रम दुनिया भर में आतंकवादी खतरों से निपटेगा। हमारे सामने विकल्प है, केवल एक सही है, बी केवल दो सही है, सी एक और दो दोनों सही है, या डी इनमें से कोई भी नहीं। जिसका जो सही उत्तर है दोस्तों केवल दो सही, यानी बी।
भारतीय नवाचार सूचकांक 2020 के बारे में सही कथन चुनें। इसमें नॉलेज आउटपुट और नॉलेज डिफ्यूज़न राज्यों के प्रदर्शन की जांच करने के लिए दो आधार हैं। दूसरा, दिल्ली में इस बार भी अपनी पहली रैंक बरकरार रखी और मेजर स्टेट्स कैटेगरी में कर्नाटक शीर्ष पर रहा। इसका जो सही विकल्प है दोस्तों वह आंसर यानी विकल्प ए सही है या बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। जो सही विकल्प है दोस्तों वह है सी यानी एक और दो दोनों सही हैं। कुल मिलाकर दिल्ली ने अपनी पहली रैंक बरकरार रखी है इस वीक में। कर्नाटक ने मेजर स्टेट कैटेगरी में और हिमाचल प्रदेश ने north eastern and hill states category में टॉप किया है। प्रदर्शन को चित्रित करने वाले दो प्रदर्शन स्तंभ नॉलेज आउटपुट और नॉलेज डिफ्यूज़न माने जाते हैं और हैं भी। प्रश्न नंबर ग्यारह, ग्रेट ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट के बारे में सही कथन चुने। तो दोस्तों ग्रेट ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट क्या है? हमारे सामने विकल्प एक है अफ्रीकी यानी अफ्रीकी संघ ने इस प्रोजेक्ट की शुरुआत 2007 में की थी। अफ्रीकी संघ ने इस प्रोजेक्ट की शुरुआत 2007 में की थी। या दूसरा, इस प्रोजेक्ट का विस्तार साहेल क्षेत्र में पश्चिम में सेनेगल से लेकर पूर्व में जिबूती तक किया जाएगा। विकल्प है दोस्तों हमारे सामने ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। इसका विकल्प सही है दोस्तों वो है सी यानी एक और दो दोनों सही आंसर है इसके। अफ्रीका संघ यानी अफ्रीकी संघ ने ग्रेट वॉल प्रोजेक्ट की शुरुआत 2007 में की थी दोस्तों। इसमें सहारा मरुस्थल की दक्षिणी सीमा से लेके 11 देश और अंतर्राष्ट्रीय पार्टनर शामिल हैं। इस प्रोजेक्ट का विस्तार साहेल क्षेत्र में पश्चिम में सेनेगल से लेकर पूर्व में जिबूती तक किया जाएगा। प्रश्न नंबर बारह, सिस्टर निवेदिता फ्लैग के बारे में सही कथन चुने। फ्लैग में लाल और पीले रंग शामिल थे। इसमें सत्यमेव जयते बोल्ड अक्षरों में लिखा गया है था। विकल्प है दोस्तों केवल एक या ए सही, बी केवल दो सही, सी एक और दो दोनों सही, डी इनमें से कोई नहीं। हमारा आंसर दोस्तों सही है वो है विकल्प केवल ए यानी फ्लैग में केवल लाल और पीले रंग शामिल थे।
सिस्टर निवेदिता के फ्लैग में लाल और पीले रंग शामिल थे। इसमें लाल स्वतंत्रता संग्राम और पीला रंग जीत के प्रतीक को दर्शाता है और इस फ्लैग में बंगाली भाषा में बोंदे मातरम लिखा गया था। यहाँ बोंदे मातरम यानी वंदे मातरम। निम्नलिखित में से सुभाष चंद्र बोस के बारे में सही कथन चुने। उनका जन्म कटक में हुआ था। उन्हें अपनी कानूनी प्रैक्टिस के लिए राय बहादुर की उपाधि दी गई थी। केवल एक सही है, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही विकल्प है दोस्तों वह है सी और एक और दो दोनों सही है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी अठारह को कटक उड़ीसा में प्रभा प्रभावती दत्त बोस और जानकीनाथ बोस के घर हुआ था। उनके पिता कटक में एक सफल वकील थे और उन्हें राय बहादुर की उपाधि भी दी गई थी। प्रश्न नंबर चौदह, तिरंगा झंडा अपनाने के लिए आईएनसी यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस द्वारा किस वर्ष प्रस्ताव पारित किया गया था? हमारे सामने विकल्प है वर्ष उन्नीस सौ उनतीस, बी उन्नीस सौ इकतीस, सी उन्नीस सौ बयालीस या डी उन्नीस सौ उन्नीस। दोस्तों तिरंगे के लिए 1931 में कांग्रेस के द्वारा प्रस्ताव पारित किया गया, यानी B is the right answer. 1931 में हमारे राष्ट्र ध्वज के रूप में तिरंगे झंडे को अपनाने का प्रस्ताव पारित किया गया था। इसमें केंद्र में महात्मा गांधी के चरखा के साथ केसरिया, सफ़ेद और हरा सहित तीन रंग शामिल थे। प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से किस भारत के प्रधानमंत्री को सबसे कम समय के लिए चुना गया था? ए गुलजारी लाल नंदा। यहाँ किस भारत के प्रधानमंत्री को सबसे कम समय के लिए चुना गया था? A Gulzari Lal Nanda, B Narendra Modi, C Rajiv Gandhi, D VP Singh. तो दोस्तों इनमें जो सबसे सही विकल्प है गुलजारी लाल नंदा। वीपी सिंह 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 10 नवंबर 1990 तक भारत के प्रधानमंत्री थे। गुलजारी लाल नंदा 27 मई से 9 जून 1964 तक और फिर 11 जनवरी 1966 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे थे।
भारत में कार्यकाल संभालने वाले सबसे बड़े प्रधानमंत्री निम्नलिखित में से कौन हैं? सबसे बड़े प्रधानमंत्री कार्यकाल संभालने वाले A Charan Singh, B Lal Bahadur Shastri, C Morarji Desai, D H D Deve Gowda. तो भारत में सबसे उम्रदराज के प्रधानमंत्री दोस्तों वो हैं मोरारजी देसाई, जिन्होंने सबसे ज़्यादा उम्र में प्रधानमंत्री पद संभाला था। मोरारजी देसाई दो साल या 126 दिनों के लिए प्रधानमंत्री रहे थे। वह इक्यासी साल की उम्र में प्रधानमंत्री बनने वाले और सबसे पहले पद से इस्तीफा देने वाले सबसे बुजुर्ग प्रधानमंत्री थे। गणतंत्र दिवस परेड 2021 के बारे में सही कथन चुने। पहला, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के जामनगर से विशेष पगड़ी पहनी थी। बी, कर्नल संतोष बाबू को मरणोपरांत महावीर चक्र से सम्मानित किया गया है। विकल्प है केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें जो हमारा सही उत्तर वो है सी, यानी एक और दो दोनों ही सही हैं। कर्नल बाबू की बात करें दोस्तों तो कर्नल बाबू 16 बिहार रेजिमेंट के कमांडिंग अधिकारी थे और उन 20 भारतीय सैनिकों में शामिल थे जिन्होंने पिछले साल 15 जून को गालवान घाटी में चीन के साथ झड़प में अपने प्राण न्यौछावर किए थे। उन्हें मरणोपरांत महावीर चक्र से सम्मानित किया गया है। साथ ही आपको बता दें कि गणतंत्र दिवस 2021 के परेड में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के जामनगर से विशेष बनी पगड़ी को पहनी थी, पहना था। प्रश्न नंबर 18, सुभाष चंद्र बोस ने किस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? यहाँ सुभाष चंद्र बोस द्वारा किस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की गई थी? ए इलाहाबाद अधिवेशन, बी लखनऊ अधिवेशन, सी हरिपुरा अधिवेशन, डी इनमें से कोई भी नहीं। तो दोस्तों सुभाष चंद्र बोस द्वारा हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी। सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में 19 से 22 फरवरी 1938 के दौरान हरिपुरा में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक हुई। 1938 में उन्होंने हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन का अध्यक्ष चुना गया था। किस देश के प्रधानमंत्री को उन्हीं की सत्तारूढ़ पार्टी से निकाला गया है? A Nepal, B Japan, C Australia, D Iran.
जो जो ठीक है दोस्तों, तो इसका जो सही उत्तर है ए नेपाल। तो नेपाल के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली को संसद को भंग करने के अपने फैसले पर सत्तारूढ़ नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी ने निष्कासित कर दिया है। 24 जनवरी 2021 को आयोजित पार्टी के समूह की बैठक में एक केंद्रीय समिति द्वारा प्रधानमंत्री को पार्टी से निकाला गया, यानी के पी शर्मा ओली अपने पार्टी से निष्कासित कर दिए गए हैं। प्रश्न नंबर 20, नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज क्या है? ए, ये भारत के पूर्वी पड़ोसी देश जैसे म्यांमार का प्रबंधन करने की पहल है। बी, दूसरा यानी चीन के साथ अच्छे संबंध स्थापित करने की पहल और नीतियों को बनाना। हमारे सामने विकल्प है दोस्तों, विकल्प ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर वो है डी इनमें से कोई नहीं। भारतीय बच्चों और उनके देखभाल करने वालों की भलाई के लिए हाल ही में भारतीय शहरों और सार्वजनिक स्थानों को बेहतर बनाने के लिए नर्चरिंग नेबरहुड चैलेंज की शुरुआत की गई है। प्रश्न नंबर 21, फाल्कन फाल्कन ने इस साल कितने उपग्रहों को लॉन्च किया है और नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है? हमारे सामने विकल्प है 142, 145, 100 या 143। दोस्तों इसका सही विकल्प है 143 डी। दोस्तों अभी ने अभी हाल ही में एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स ने एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है और इसने फाल्कन 9 रॉकेट से एक उपग्रहों को लॉन्च किया है। नए रिकॉर्ड के साथ स्पेस एक्स ने भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है, जिसने फरवरी 2017 में एक लॉन्च में 104 उपग्रहों को अंतरिक्ष में तैनात किया था। यानी दोस्तों फॉल्कन की स्पेस एक्स कंपनी ने, यानी एलन मस्क की स्पेस एक्स कंपनी ने फॉल्कन रॉकेट के माध्यम से इसरो द्वारा बनाए गए कीर्तिमान को तोड़ दिया। इसरो ने इससे पहले 2017 में 104 अंतरिक्ष उपग्रह अंतरिक्ष में छोड़े थे, जबकि एलन मस्क की कंपनी ने एक उपग्रहों को अंतरिक्ष में छोड़ा है। आपको पता ही होगा, हाल ही में एलन मस्क दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 22, राष्ट्रीय ध्वज के संबंध में निम्नलिखित कथनों में सही विकल्प चुनें।
इसमें समान अनुपात में तीन क्षैतिज पट्टियां हैं। केसरिया रंग सबसे ऊपर, सफ़ेद बीच में और हरा रंग सबसे नीचे है। ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। हमारे सामने विकल्प दोस्तों केवल ए, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर वो है विकल्प सी, यानी एक और दो दोनों। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में समान अनुपात में तीन क्षैतिज पट्टियां हैं। केसरिया रंग सबसे ऊपर है, सफ़ेद बीच में और हरा रंग सबसे नीचे है। ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। सफ़ेद पट्टी के बीच में नीले रंग का चक्र है। प्रश्न नंबर तेईस, राष्ट्रीय ध्वज में हरा रंग क्या दर्शाता है? देश के शुभ विकास और उर्वरता को दर्शाता है, या बी देश की ताकत और साहस को दर्शाता है, या सी शांति और सच्चाई को दर्शाता है, या डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों हरा रंग दर्शाता है ए, यानी देश की शुभ विकास और उर्वरता को। प्रश्न नंबर चौबीस, ध्वज पर बने चक्र का प्रतिरूप कहाँ से लिया गया है? जी हाँ दोस्तों, ध्वज पर बने चक्र का प्रतिरूप कहाँ से लिया गया है? ए सारनाथ में अशोक के सिंह स्तंभ पर बने चक्र से लिया गया है, बी महात्मा गांधी के चरखे के पहिए से, सी भगवान गीता में समय का संकेत करते हुए पहिए से, या डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका जो सही विकल्प है विकल्प ए, यानी इसका प्रारूप सारनाथ में अशोक के सिंह स्तंभ पर बने चक्र से लिया गया है। इसका व्यास सफ़ेद पट्टी की चौड़ाई के लगभग बराबर है और इसमें चौबीस तीलियां हैं, यानी अशोक चक्र में चौबीस तीलियां हैं जो हमारे तिरंगे झंडे में विराजमान है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पच्चीस, ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट कौन जारी करता है? A IMF, B W E F, C W T O या डी यू एन ओ। दोस्तों ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट जारी करता है बी डब्ल्यू ई एफ। विश्व आर्थिक मंच द्वारा ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट जारी की जाती है। यह हर साल जारी की जाती है। सौ क्या है यानी एस डबल ए डब्ल्यू क्या है? पहला, चीन द्वारा बनाया गया एक हथियार, a weapon made by China. B D R D O D R D O द्वारा निर्मित एयरफील्ड हथियार। सी डी आर डी ओ द्वारा निर्मित बाइक एम्बुलेंस। सी इसरो द्वारा निर्मित अंतरिक्ष इंजन। तो इसका जो सही आंसर है वो दोस्तों विकल्प बी यानी डी आर डी ओ द्वारा निर्मित एयरफील्ड हथियार।
रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने स्वदेशी रूप से विकसित स्मार्ट यानी स्मार्ट एंट्री एयरफील्ड वेपन का सफल परीक्षण किया, जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के हॉक आई जेट से उड़ीसा तट से दूर है। इसका पहले हमने बोल दिया सन। चलिए प्रश्न नंबर उनतीस, गणतंत्र दिवस का समापन समारोह को क्या कहा जाता है? A beating retreat, B retreating parade, C शहीद दिवस या डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों गणतंत्र दिवस समापन समारोह को किस नाम से जाना जाता है? वो है बीटिंग रिट्रीट, यानी option A is the right answer. यानी गणतंत्र दिवस परेड के समापन होने के, यानी जब गणतंत्र दिवस परेड हो जाती है और उसका जो दोस्तों समापन समारोह होता है वो जिस नाम से जाना जाता है उसका नाम है बीटिंग रिट्रीट। यानी ये कब होता है दोस्तों? 26 जनवरी के तीन दिन बाद, यानी उनतीस जनवरी को आयोजित होने वाले कार्यक्रम को हम बीटिंग रिट्रीट के नाम से जानते हैं। प्रश्न नंबर तीस, गोरख पहाड़ पर चट्टानों को काटकर निर्मित 24 तीर्थंकरों की प्रतिमाओं हेतु विख्यात है। A Kaushambi, B Mahoba, C Shravasti, D Deogarh. दोस्तों इसका जो सही विकल्प है विकल्प है वो है महोबा, बी। प्राचीन काल में आर्यों के जीविकोपार्जन का मुख्य साधन क्या था? ए शिकार, बी कृषि, सी शिल्पकर्म, डी व्यापार। दोस्तों प्राचीन काल में आर्यों के जीविकोपार्जन जीवन में जो सबसे प्रमुख साधन था वो था दोस्तों कृषि कार्य, यानी option B is the right answer. राख का टीला निम्नलिखित में से किस नवपाषाणिक स्थल से संबंधित है? A Budihal, B Sanganakallu, D Koldihwa या डी ब्रह्मगिरी। दोस्तों राख का टीला संबंधित है बी संगनकल्लू से। और ये कहाँ है दोस्तों? कर्नाटक में मैसूर के पास वेल्लारी जनपद में स्थित संगनकल्लू नामक नवपाषाणकालीन पुरास्थल से राख का टीला मिला हुआ है। तो जो दोस्तों संगनकल्लू स्थल वो कहाँ पर है? कर्नाटक, यानी पहले का मैसूर आज का कर्नाटक।
प्रश्न, गोत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ था A Atharvaveda, B Rigveda, C Samaveda, D Yajurveda. तो दोस्तों गोत्र शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख हुआ था ऋग्वेद में। जी हाँ, कहाँ पर? ऋग्वेद के दसवें मंडल में पहली बार गोत्र शब्द का उल्लेख हुआ था। और ठीक है, जी हाँ, दसवें ऋग्वेद के दसवें मंडल में। गोत्र का संबंध मतलब होता है दोस्तों कि जहाँ पर पूरे इलाके का गोधन पाली जाती थी, यानी गाय को बांधा जाता था, उसी से गोत्र निकला। परंतु बाद में गोत्र शब्द को किसी ऋषि मुनि के नाम के से आगे संबंधित किया जाने लगा। और आधुनिक युग में अगर बात करें दोस्तों, समान गोत्र में शादी विवाह नहीं किया जाता, क्योंकि उस एक गोत्र में अगर लड़का लड़की एक ही गोत्र के हैं तो उन्हें एक ही वंश और एक ही वर्ग में उत्पन्न संतान के रूप में जाना जाता है। इसलिए कभी भी सनातन धर्म में एक ही गोत्र में शादी विवाह नहीं किए जाते। भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, बहुत बार एग्जाम पूछा गया है। ए ऋग्वेद से, बी मत्स्य पुराण से, सी मुंडकोपनिषद से, डी अंगुत्तर निकाय से। दोस्तों भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है मुंडकोपनिषद, यानी C is the right answer. Satyameva Jayate Bharat का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है, जिसका अर्थ है सत्य की ही सदैव ही विजय होती है। यह भारत के राष्ट्र प्रतीक के नीचे देवनागरी लिपि में अंकित है। संपूर्ण भारत का आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते उत्तर भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश के वाराणसी के निकट स्थित सारनाथ में 250 ईसा पूर्व में मौर्य सम्राट अशोक द्वारा बनाए गए सिंह स्तंभ के शिखर से लिया गया है, किंतु इस शिखर में यह आदर्श वाक्य नहीं है। सत्य में जयते मूलतः मुंडक उपनिषद का सर्वगात मंत्र है। कलिंग नरेश खारवेल किस वंश से संबंधित था? ए कदम्ब वंश, बी चेदी वंश, सी हर्यक वंश, डी कलिंग वंश। दोस्तों कलिंग नरेश खारवेल संबंधित था बी चेदी वंश, यानी B is the right answer. Bharat में मुद्रणालय लाने वाले, यानी भारत में मुद्रा का प्रयोग करने वाले सबसे पहले कौन थे? ए डच, बी पुर्तगाली, सी ब्रिटिश, डी फ्रांसीसी। दोस्तों भारत में सर्वप्रथम मुद्रा का प्रचलन करने वाले थे इनमें से वो है बी यानी पुर्तगाली, क्योंकि दोस्तों भारत में सबसे पहले चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में पुर्तगाली ही आए थे।
चलिए व्याख्या देख लेते हैं। भारत में समाचार पत्रों का इतिहास यूरोपीय लोगों के भारत में प्रवेश के साथ ही प्रारंभ होता है। सर्वप्रथम भारत में प्रिंटिंग प्रेस या मुद्रणालय का लाने का श्रेय पुर्तगालियों को ही दिया जाता है। पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में गोवा के कुछ पादरी लोगों ने भारत की पहली पुस्तक छापी। सोलह सौ छियासी ईस्वी में अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी ने भी भारत की पहली पुस्तक छापी की थी और सोलह सौ चौरासी ईस्वी में ही कंपनी ने भारत में प्रथम प्रिंटिंग प्रेस यानी मुद्रणालय की स्थापना की थी। किस प्रशासन काल में स्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया था? A Lord Wellesley, B Warren Hasting, C Lord Cornwallis, D Lord Canning. दोस्तों, स्थायी बंदोबस्त भारत में प्रारंभ किया था लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासनकाल में, तो C is the right answer. Lord Cornwallis का शासनकाल अपने प्रशासनिक सुधारों के लिए हमेशा याद किया जाएगा। उसने साम्राज्य विस्तार की और अधिक ध्यान ना देकर आंतरिक सुधारों की ओर विशेष ध्यान दिया। कंपनी शासन में निष्पक्षता और दृढ़ता लाने में उसकी काफ़ी सफलता मिली। उसने कंपनी की सेवा, लगान व्यवस्था, न्याय और व्यापार संबंधी अनेक सुधार किए। लगान व्यवस्था के क्षेत्र में उसके द्वारा किया गया स्थायी बंदोबस्त ब्रिटिश शासन के इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। कॉर्नवालिस का सबसे महत्वपूर्ण सुधार राजस्व व्यवस्था एवं उसकी वसूली का प्रबंधन करना था। अभी तक कंपनी वार्षिक ठेका के आधार पर लगान वसूलती थी और सबसे ऊंची बोली लगाने वाले को ज़मीन दे दी जाती थी। इससे कंपनी और किसान दोनों को परेशानी होती थी। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में स्थायी व्यवस्था लागू की। स्थायी बंदोबस्त के आधार पर जमींदार भूमि के स्वामी बना दिए गए। जब तक जमींदार सरकार को निश्चित लगान देते रहते थे, तब तक भूमि पर उनका अधिकार सुरक्षित रहता था। लगान नहीं देने की स्थिति में उन्हें अधिकार से वंचित किया जा सकता था। सरकार के साथ किसानों को कोई संबंध नहीं था। स्थायी बंदोबस्त को व्यवहारिक रूप देकर कॉर्नवालिस भारत में जमींदारों का एक शक्तिशाली वर्ग तैयार करना चाहता था, जो अंग्रेजों का हित चिंतक रहे। लगान की रकम निश्चित कर देने से अंग्रेज अधिकारी भी प्रतिवर्ष लगान वसूलने के झंझट से मुक्त हो गए। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर हमारे द्वारा इस वीडियो से आपको पढ़ने में, समझने में आसानी हुई है तो एक लाइक ज़रूर कर देना। धन्यवाद।